जी बच्चे नेक्स कोईशन देखते हो नेक्स कोईशन कोन सा कर रहे हैं हम 39 राम, मोहन और Candor तो पहले का नाम राम मोहन, इसलिए मैं तीनों का कर रहा हुँ ना ताकि जल्दी जलदी हो जाए इसमर्ड में कहता है राम, मोहन और Candor दोहन शेयर प्रॉफिट लॉसस इक्वली और कैपिटल दे रखा है एक बीस और नब्बे और साथ फॉस्ट यह टूज़न नाइन टूज़न नाइन में क्या हुआ कि इंट्रस वास क्रेडिट 6% इंस्टीड और 5% तो हमेंसा बच्चे याद रखना इंस्टीड के बाद वाल ठीक होता है तो इसको देना कितना था 5% और दिया इसने 6% यहां पर गीवन दा अट्जस्मेंट जनल एंट्री और जनल एंट्री करना है हमें देना कितने परसंट था 5% दे दिया 6% तो सबसे पहले तो capital लिख लेता हूं मैं तीनों का राम, मोहन, सोहन का राम, मोहन, एड़ सोहन इनकी capital question में दे रखी है आप एक बीस, नबे, एक बीस, वन ट्वेंटी, नैन्टी, और सिक्स्टी और closing opening का कोई मतलब नहीं है क्योंकि profit वगरे नहीं दे रखा, तो जरूरी नहीं है कि profit आपको given हो, ठीक है, तो अब मैं लिख देता हूं, सही हमें देना था 5% लेकिन हमने दिया, कितने परसंट दे दिया हमने 6%, तो भाई जो गलत कर रखा है, उसको ठीक करिए, तो firm ने इ इसके account में credit क्या था, तो वापसी ले लो भाई 6%, तो 6% वापसी लेना है, तो एक बीस पे 6% क्या होगा, एक बीस पे 6% हम वापसी लेते हैं, अब मुझे आप जबाब दीजिए, बहतर सो रुपए, अब आपको पहले interest on capital मैंने दिया था, मैं पहले वापस ले लू ना, सा interest on capital या taken back, वापस ले लिया, 6% वाला, दे दिया था, गलती था, ये, ये गलत है, ये गलत है, ठीक है न, वापसी ले रहे हैं, तो एक बीस पे 7200 वापस लेके भाई debit कर दिया, आप से कितना लेंगे, आप से भी भाई लेंगे, आप से भी लेंगे भाई, कितने, 1800 वापस दो भाई, 1800, अठारा सो यह होगा ना, इसका, अहां, 3600, 3600, और आप सब पार्टनर से लेके firm के अंदर आ जाएगा, तो firm के पास क्याएगा, 2700, 5400, प्लस 3600, तो 16200 firm के पास credit हो गया, अब हमें आपको देना है interest, ऐसा नहीं है कि आपको interest नहीं देंगे, चिंता मत करो, interest on capital, 5% मिलना चाहिए, तो 6000 मिलना चाहिए, 5%, 4500, 5%, 3000 मिलना चाहिए, तो आपको firm देने की जो guarantee लेता है, वो लेता है, 13500, मिलना चाहिए, 13500, तो आप खुद सोचिए, P&L appropriation में, आपके 16200 है, interest देना था 13500, ठीक है न, बापसी आगे न, आपके return back, तो अभी भी आपको और credit होगा, जो profit के हिस्से में जाएगा, कितना जाएगा, simple, 16200 और 13500, अरे समझो मेरी बात, समझो मेरी बात, चलो, अब मैं अपने दूसरे मार्गर से करवाता हूँ, फिर समझ में आएगा, आपको 16200 रुपए, आपने firm को लोटा दिये, तीनों ने मिलके, firm बोला, ओहो, 16200 का profit आ गया, लेकिन firm ने फिर आपको व तो आपके अकाउंट में देखा जाएगे, तो कितना क्रेडिट होना चाहिए, 16200, 16200, माइनस में 13500, तो आपको 2700 रुपए और मिल जाना चाहिए, right, ठीक है, समझ में है, 2700 आपको जो मिलेगा, वो मिलेगा, point of view, profit के, ठीक है, तो आपके अकाउंट में चलो, profit के नाम से दाल देंगे, profit, given, 2700, equal है, तो आपका कुछ नहीं दिया हुआ, तो 2700 कितने, 900, है न, ओहो, debit कर दिया, credit करेंगे न, 900, और यहाँ भी 900, और यहाँ भी 900, चलिए, अब यह 72 ज्यादा है, 72, कितने का फारका रहा है, बताओ, 72 माइनस में, 6900, 300 रुपए, यहाँ पर debit होगा, debit 300 से, ठीक है न, क्योंकि ओव्यस है कि आपको 69 ही मिलने थे, लेकिन मिल चुका 72, तो 300 कम करेंगे आपके अकाउंट से, यहाँ पर कितने है, 5400, और मजे की बात है, 5400, यह बोलेगा, भा इसका मतलब आपको मिलना चाहिए, 39, 36, तो आपको क्रेडिट कर दिया जाएगा 300 से, समझ भी बात आपको, अब जेनल एंट्री देखो, बड़े ही आनाम से कर सकते हो, जेनल एंट्री क्या होगा यहाँ पर, आपका S Capital Account Debit, S Capital, और 2 R's Capital, और Amount is 300, समझ में आए न, आपको, Amount is 300, और Being Rectified Entry Pass, तो हमने अभी जो कोशन किया, आपके Assignment में था कोशन 39, और आपके Book में चेक कर लेना यह, कि कौन सा कोशन है, ठीक है, इसको नोट करिए, इसके बाद हम 40 कोशन भी कर देंगे, जिसके अंदर, Interest का Opposite वाला Reaction है, यहाँ पर क्या था हमारा, Interest हमने जादा दिया था, अब दूसरा करेंगे, Interest कम दिया, तो एक बार इसको नोट करिए, फिर अगले को देखते हैं, ठीक है, नोट करिए एक बार,